है यान नमस्कार दोतों स्वागत एक बाद फिर से आप सभी के अपने चैनल एजए टक नो पे दोस्तों आज की वीडियो फिर से हम लेके आए हैं आप सभी के लिए एक नए चैप्टर के साथ यहां दोस्तों तो आज हिस्ट्री का दूसरा चप्टर हम डिसकेस करने वाले हैं जिसका नाम है आर यानि वैदिक सब्धता तो कल का जो पहरा चैप्टर था वह हड़ा पर सब्धता जिस वैसे मैंने बहुत सारे कोशन इंक्लूट किये थे जो इसकी 20 सारो पिछले 20 तो आज भी इस कोशन में सारे कोशन पूछे और इस पर इंक्लूट किया है तो आप से एक मैं पूछोंगा भी तो आप लास्ट वीडियो में बने रहे हैं और आप उसका एंसर कमेंट पार्क्स पे मुझे कर्या बताएएगा और इस पर जितने विफॉंट मैं ने इंक्लूट किये हैं वो सारे अधर कंप्टेटिव एक्जाम में भी पूछे हुए हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहला कोशन भारती पड़ल लगभा के बीच उभरे यानि भारती भूमी जो थी उसमें आरे का आगमन कब हुआ तो इसकोशन यह जो कोशन है यह आरार भी जम्मू कश्मीर एसम 24 में पूछा गया था तो बढ़िया कोशन है तो इस पर हम आप्शन से अगर इसको कर करने चाहें तो कैसे कर सकते हैं तीनिजार से 25 इसा पूर तो कोई मतलब नहीं उड़ता क्योंकि इस तरी सो पचास से सत्राइस के बीच में हमारी हड़ा पर सबहता थी तो उसके बाद ही जो होगा तो इसका अपसर होगा तो यहां पहला भी आपसर इसमें रॉंग हो जाता है इसके कार्डिंग और दूसरा भी गलत हो जाता है और तीसरा जो है यह बिलकूल ही गलत है तो आपसर यहां पर कौन सा बच्छा चाओ था तो यहां पर जो वैदी यानि आरे लगभग आये थे तो वह सत्तरा सो पच्छास के बाद यहां पर आगवन के ठीक है तो इसका आपसन जो है करेक्ट अंसर हो जाएगा ऑफसन नंबर डी तो नेक्ष्ट कोशन पर चलिए चलते हैं को श्रूप में थे तो आरे भारत में किस रूप में थे तो इसमें बहुत सारे अलगला राइटर्स के अलग-अलग अपवाद हैं बट इसमें जो में रीजन माना जाता है जो सुटेबल माना जाता है वह अकरणकारी के रूप में माना जाता है कि यहां पर यह जो मद्धेसिया से आए थे वहां पर इनका में जो विवसाय था वो पस्वालन था वहां पर चरागाहों के कमी होने लगे तो यह वहां से गमन करने लगे और यह पूरी और पश्मी तो उसके रूप में ना होकर ना ही सरणाथी और ना ही आप रुआसी थे तो यह आकरुनकारी के रूप में आये थे ठीक है नश्वाद करते हैं कुशन नमर तीन आरे लोग भारत में कहां से आये थे तो आरे में पिछले को सब्सक्राइब को बता चुका है कि आरे लोग सब्सक्राइब करते हैं को सब्सक्राइब करते थे तो यहां पर जो पहले से लोग रहते थे तो उनकी लाइंगवेज है द्रमिट ठीक है और पाली और पाक्रत यह संस्क्रत का ही एक दूसरा रूप है जो थोड़ा सा इससे डिफ्रेंट है तो इसका जो करेक्ट आप्सन हो जाएगा वह आप्सन एस संस्क्रत रूप कोशन नमर पांच की बात करते हैं ब्रामणवाद जिसे की आज एक सेश्टोर के रूप में समझा आता है कि जड़े थी तो ब्रामणवाद जो आज भी एक जैनल में आता है तो यह किस यूग से इसका प्रादूर हा हुआ तो इसकोशन में जाए तो ने इसक ठीक है रिघवादिक पांवाद जो आज एक दॉकर नट्र होगा ठीक हem लिनक जो थी एक स्वैंट काल से ही हुई थी जिसमें से चार वरन अलग अलग बटे थे उससे एक ब्राम्हण तर्व था उसको सेश्ट वर मान जाता था इसका जो करेक्ट आपसर होगा आपसर नमर सी उत्तर वैदिकाल नेश्ट कोशन की बात करते हैं कोशन नमर 6 रिगवेद में सबसे पावित्रिंदी का ज है वो सिद्धु नध्य को माना गया है और गंगा का वरणन एक बार मिलता है रिगवेद में और यवन और वरन तीन बार मिलता है तो इस कोशन को आप बहुत ही अच्छे से क्लियर कर लिएगा कि सबसे पावित्रेन जो थी वो सरस्थी वह सबसे जो महत्रपूर्ण थी वो सिंधु थी तो इसका करेक्ट आप्सन हो जाएगा अपसर नूम्बर ए यानि शरस्थी नेक्स कोशन में साथ कोशन नमर सा रिगवधिकाल में आर्यो का मुख्य वेवसाय क्या था तो मैं आपको पिछले कुशन करवा चुका है कि वहां पे जो चरागाहों की कमी होने के कारण वो मध्धेसिया से पूर्वी और पश्चिमी साइड में पलायन करने लगे तो इसका जो करेक्ट आप सरूंगा पस्व इनके जो मुख्य वालतू पस्व थे इतने पस्व इनके मुख्य पालतू पस्व थे तो इनका इसका जो करेक्ट एंसर होगा आपसन नंबर भी यानि पश्वालन निश्क कोशन में बात करते हैं कुशन नंबर 8 वैदिक साहत में प्रियुक्त ब्रीह सब्द का अर्थ है त तो इसका जो करेक्ट आप्शन होगा आप्शन नंबर डी और समय अंसर कोशन नंबर 10 की बात करते हैं वैदिक यूग में लोगों द्वारा सरु पतम कि जदात का प्रयोग किया गया था तो वैदिक में लोगों को द्वारा सिर्फ ताम्वे का यूज किया गया था और आपसन नंबर दी यानि तामबा तो वैदिक यूगीन सब्सक्राइब कासी थी वह कार्श यूगीन थी तो निक्ट कोशन में बात करते हैं तो नमर 11 वैदिक धर्म की मुख्य विसेस्था इन में से किस्म की उपासना थी तो वैदिक धर्म की जो को इसका जो और नहीं नेचर के प्रतिय लोग बहुत उदार रहते थे तो इसका जो करेक्ट आफन हो जाएगा आफन नुम्बर एष сказала यानि नेचर कोश्चन नमर वारा इफंग देवत कौन था तो रिख वेध में है यहाँ प्रभीत नम्मारिद में सबसे प्रमुख देवतानी रिख्वेत hahita ऑध्रconoणते वह अगनियोता को मनते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा वरनन आए अगनीय में ओमार्थ हे यहाँ पर हवा के लिए यूज होता था वर्ड ठीक है तो क्सक्राइक्ट G कि सबसे ज़्याद दियोता थे अगर दोता की बात करें तो अगनी आए ठीक है कि इस को शड़न को मैं अभी तुरंट पीषे करवा यह तो इस कोशन को धिए द्यान दीजेगा कि सबसे प्रमुख जो थे वो अगनिती और च्छाद की बात करते हैं तो वाजडेक विएक में तो लुवाब कर सकती ती अनूलोम विवाह स्कृत था तो युग वैजिक काल में कौन सा पॉसिबिल था तो इस कोश्चन का एंसर जाने के लिए आप लास्ट तक मेरे साथ बने रही है मैं आपको सबसे लास्ट में इस कोश्चन का एंसर आपको बताऊंगा ठीक है नश कोश्चन की बात करते हैं कोश्चन नमर 15 भारत में प्रतीक कि चिनकी आधार पट्टी पर अंकिस सबस्ट्व में हो जाते कि से लिया गया है तो इस यह कोश्चन बहुत जगाए उच्शा गया है और भोती अभी आपको में साख कोश्चन हो तुझे सबको साहिब पता होगा तो यह मंडों को को निप्साद से लिया गया है मंडों को शोलाद रिगवधि काल में पर שמंद था तो नियोगपर्था का संबंद किस से था टो देवर के साथ साधी कर सकती थी तो इसमें ये Eliघुवा संधित junior का जो मतलब अपसंद होगा वह आप सो नमबर टी नियोग पर था विद्वाओं से संबंदित थी नेश कोशन की बात करते हैं कोशन नमर 17 प्रिसिद्व दसराज युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया तो यह बहुत ही इंपार्टन कोशन है यह भी हाजीपुर 2014 में गृुप डी में कोशन आया हुआ है तो यह दसराज युद्ध जो हुआ था यह रावी नदी के किनारे हुआ था इसका आपको मैंने ड प्रिस्क्रिप्शन भी प्रस्कति तो जो करेक्ट आप्शन होगा वह आप्शन होंबर होगा यह रावी नदी किनारे कोशन नमर 18 की बात करते हैं कि निवन में किसे प्रजापती की जुडवा पुत्री भी कहा गया है तो यह भी एक कोशन अपने आप में बहुत अच्छा तो यह बात की जुडवा पुत्री कहते हैं कि इसका जो करेक्ट आप्शन हो जाएगा ऑप्शन नमर डी जुडवा के मलद दो यानि ट्वाइंस पहला हो जाएगा सभा और दूसरा हो जाएगा सामी जो प्रजापति यानि जो राजा होती थे महांत लोग होते थे उसमें स से दो चीज चलती थी सवा और समी तो यह दोनों चीज़े चलती थी जिसको एक जुडवा बहने कहा जाता तो यह क्या थी इसका जो करेक्ट आप्शन हो जाएगा ऑप्शन नमर डी यानि स्वभा और समी जो नेक्स कोशन की बात करते हैं कोशन नमर उनीस वैदिक समाज मे गाउं का प्रमुख की से कहता था ग्रामडी और उसके जो उपर जो आता था वो होता था प्रमुख और ग्रामडी से नीचे जो आता था वो होता था मुख्या यानि हरे घर का एक मुख्या होता था और एक गाउं का जो मेन होता था वो ग्रामडी होता था उसके उपर जो क समाज में कितने वर्गों में बाटा गया है तो आपको सबको पता होगा को चार वर्णों में बाटा गया ठीक है जिसको बात करते हैं कुछ नमर कीस आरे सबता के किस कारखंड में महिलाओं की इस्तिधी अच्छे थी यह भी कोशने के अपन्या में बहुत अच्छा है तो आरे समाज में रुग वैदिक काल में महिलाओं की सच्छे थी क्योंकि जब उत्तर वैदिक काल आने लगा था तो यहां पर वर्ण बहुस्था स्टार्ट हो गई थी तो यह कोशन अपने प्रत हो जाएगा और बोथ हो नहीं सकते तीन में से कोई हो नहीं सकते तो जो करेक महत्त जो था वह था पुरोहित का जो पुरोहित होता था वह एक राजा का नहीं नाम होता था जो दूसरा नाम होता था राजा का यह होता था पुरोहित ठीक है तो इसका जो करेक्ट आप्सन हो जाएगा वह हो जाएगा ए इसका जो सिनानी होता जो सिनापति होता था उसे से यह घृतितों रिंबनें मेगिक तो यह यह्ंद इसका घृतिकbach are निम्हरती चिसे पशुच्चित नहीं थे तो आरे थे वह किशिटी से परचीड नहीं थे तो इसका जो भी आपो्षॉन आप तो यह पीतल मिनियॉम प्यूतर, इल्वीनियम, कहले, पेटोल आधि से परइचित तो थे बट ये लोहे और समुद से परइचित नहीं थे ध्यान दिजिएका कि बात की गए है तो ये लोहे और समुद से परइचित नहीं थे जबकि अगर उत्तरवेदिक काल बोले जाए तो यहां पर सौरी अगर यह बात की जाए 800 इशापूर से 600 इशापूर की तो इस काल खंड के बीच में यह लोग लोहे से परचित हुए थे यह रिगवेदिकाल में ने तो रिगवेदिकाल की स्टार्टिंग आहां तो यह सत्रह सो पच्छास इसवी के सम्थिंग माने जाती है तो इसका जो करेक्ट आप्सन होगा आप्सन अमबर सी लोह है और काशश है ने शुक्षन पी चलते हैं आरस अभिता में राज की आयका प आपस होते थे तो धार उपस उस पर जो टैक्स लगता था उसी से इनका जो है राज की कोश्च चलता था जिसका जो करेक्ट आप्सन होजाएगा आप्सन नमबर ए कोश्चन नमबर पच्छीश निम्रिशन कॉन सागरंत उत्तरवैदिकाल में बारा राजाओं की सूची प अलग तो उसका जहां पर पूरा वरन यहां पर एत्रे ब्रामठ में मिलता है यह कोश्चन बहुत ही इंपर्टन कोश्चन है आप इसको टिक कर लिजेगा जिसको नोट कर लिए ठीक है नेश्कों की बात करते हैं कॉस्चन नमर 27 मोच्च की प्राप्ति के लिए 4 आस्रमों क को लेख जो सबसे पहले मिलता है वह जब आलो पनिशद में मिलता है यानि कोश्च आप्शन नमबर डी इसका अप्शन नमबर डी होगा नेश्कों की बात कर लेते हैं कोश्च नमर 27 इस निम्हें में किस राज़ा किस यग्ए के आफसर पर आयोदित होने वाले रथ दोड़ में राजा के रथ को जिताया जाता था यानि कि वहाँ पे राजा के जो रथ को जिताया जा था बाकि कि किसी को नहीं जिता जाता तो इसका जो करेक्टा आप्षन है आप्षन नमर किसी बाज़ पे यह भी कोश्चन गोरखपुट टीशीट क्लेक्टर और शीशी दोजाट्च में पूछे कोश्चन यह भी इंपोर्टन कोश्चन है इसको भी आप टिक कर लिएगा नोट कर होगा नबर से जो लाज़ पे राज़ा के रत को जिता आजाता था जान बूजिकर ठीक है इसका जो करेक्ट आपशन होगा आप्षन नमर में सीक है तो चलिए लास कोशन की बात कर लेते हैं जो मैंने लास्ट कोशन छुट थे रख पर 15 वएधिक यूग में जो कौन सा प् option number D होगा यह अनलोम विवाह की जो स्विप करती थी अनलोम विवाह क्या होता है इसमें उच्छ कुल का यानि जो लड़का होता था गवाय वो कि उच्छ कुल का हो सकता था लेकिन जो गार्ड होती थी वो निम्न कुल की हो सकती थी ठीक है तो इन दोनों के बीच में आपस में इसकी साधी हो सकती थी यानि उच्छ कुल का लड़का और निम्न कुल की लड़की का जो संबन्द होता था उसे कहते थे अनलोम विवाह तो इसका जो करेक्ट आप्सन होगा आपसन नंबर डी तो यह प्रता यहां पर प्रिचलित थी यानि स्विक्रत थी तो उमिद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई है अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए कोई भी डाउट है कोई से भी कोशन में तो आप क तीस कोशन होते हैं और अगर आप डेली इतने ही कोशन करेंगे तो आपका जो जीए से एक तरीके से वह बहुत ही मजबूत हो गया और यह कोशन बहुत सारे कमटेटिव एक्जाम में पूछे जाता है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जेहन जेभारत